Good morning everyone, welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल shashi Lodhi vlogs में। और आप सब कैसे हो यह मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम बताने वाले हैं कुछ tips जो सर्दियों से हमें अच्छे से बचा कर रखेंगे। ओके, तो सबसे पहले हमें इस तरह की हल्दी वाली टी लेना है। इसे डे में आ, पूरे दिन में दो बार कम से कम लीजिए। और अखरोट, बादाम, काजू इस तरह के ड्राई फ्रूट भी खुद लीजिए और अपने बच्चों को भी खिलाइए। इससे हमें ताजगी मिलेगी, हमें अंदर से शरीर गर्म रहेगा और सर्दी लगने के कम चांसेस रहेंगे। ओके, तो यह ज़रूर ट्राई करना आप और अपनी फैमिली को ज़रूर दीजिए। सेकंड टिप है गर्म पानी से। हमें क्या होता है ना, नहाते समय गर्म पानी चाहिए होता है तो उसे गुनगुने पानी से नहाना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं करना चाहिए। और अगर बर्तन मांजते समय भी आप इस तरह से हीटर को गर्म करके पानी गर्म कर सकते हैं। और ये टिप हम खुद आजमाते हैं। कभी-कभी क्या होता है ना, जल्दी हल हड़बड़ी में बर्तन साफ़ करते हैं, गर्म पानी नहीं हो पाता है, ठंडे पानी से बर्तन धोने पड़ते हैं, तो हाथ क्या होते हैं ना, ठंडे बहुत हो जाते हैं। तो इस तरह से गैस के फ्लेम को आप स्लो करके कुछ सेकेंड के लिए आप अपने हाथों को सेक सकते हैं और बहुत ही फटाफट हमारे हाथ गर्म हो जाते हैं। और जलने थोड़ा दूर करके सेकिए, जलने ना पाए। ओके, और स्लो फ्लेम फ्लेम ज़रूर करिएगा। तो या इस तरह के हीटर हों तो ज़्यादा ही अच्छा रहेगा। और नेक्स्ट टिप है हमारे ये सर्दियों में कपड़े हम पहनते हैं तो क्या होता है ना, हैवी कोट पहन लेते हैं तो उससे हमारे कपड़े इस तरह के, ये देखिए इस तरह से हैवी कोट होते हैं, स्वेटर्स होते हैं, तो हमें ना काम करते हैं घर का, kitchen का, तो बहुत परेशानी आती है। तो इससे अच्छा है ना हम अपने बच्चों को भी इस तरह से स्वेटर से इनर वियर होती हैं ना, और हमारे बड़ों के लिए भी इस तरह के इनर वियर आते हैं, वो आप कैरी कर सकते हैं। इससे सर्दियों सर्दी लगने का भी चांस कम रहता है और स्वेटर से हमें भारी भरकम स्वेटर से भी बचे रहेंगे। ओके, और या फिर आपके पास उस तरह की इनर वियर ना हो तो इस तरह के स्वेटर्स आप ले सकते हैं। ये बहुत ही पतले होते हैं और बहुत कंफर्टेबल होते हैं। आप सर्दियों में इस तरह के सूट वगैरह तो पहनते ही हैं जो फुल स्लीव्स हों या वन थ्री स्लीव्स के होते हैं, तो उसके ऊपर इस तरह के स्वेटर्स आप डालिए और बिल्कुल भी सर्दी नहीं लगती है इनमें। या फिर वन टू ये अपना एल्बो है कोहनी तक है, इस तरह के भी स्लीव्स वाले स्वेटर्स आते हैं इसी, इसी में के, तो उस तरह के भी स्वेटर्स ले सकते हैं। वैसे भी सर्दी हमारी जो छाती होती है, बैक साइड में जो पीठ होती है, वहाँ से ज़्यादा लगती है, तो वहाँ से सर्दी ज़्यादा पकड़ती है, तो इस तरह के स्वेटर्स ज़रूर पहनिएगा तो सर्दी बिल्कुल भी नहीं लगेगी। और अपने बच्चों को भी इस तरह से इनर वियर स्वेटर्स ज़रूर पहनाइए। और नेक्स्ट पे हमारी ये थर्मल बॉटल से लेकर इस तरह की बोतल आप अपने पूरे दिन भर के लिए ज़रूर गर्म पानी करके इनमें रखिएगा। गर्म पानी सर्दियों में ज़रूर पिएगा, दिन हो या रात हो, कभी भी आप ठंडा पानी नहीं पीना है, गर्म पानी ही आपको पीना है। ये आपके बॉडी के लिए भी अच्छा रहता है, कोई नुकसान नहीं देता। ओके, नेक्स्ट पे हमारी ये फटी एड़ियाँ होती हैं, कोनी होती है, या फिर हैंड भी फट जाते हैं ना, किसी भी तरह से फट जाते हैं, सर्दियों में ज़्यादातर अक्सर ऐसा होता है। तो उसे बचाने के लिए हमने लिया है कोई भी बॉडी लोशन आप ले सकते हैं। आप जो भी बॉडी लोशन यूज करते हो वो बॉडी लोशन लीजिए और थोड़े से बॉडी लोशन में इस तरह से दो तीन बूंदें ग्लिसरीन की ले लेना है। दो तीन बूंदें ही लेना है, इतने बॉडी लोशन में ज़्यादा नहीं लेना है। ओके, तो इस तरह से मिक्स करके आप हथेली पर ही मिक्स कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहें तो आप कटोरी बाउल्स जो भी लेना चाहें उसमें मिक्स करके रख सकते हैं छः से सात दिन के लिए। और अच्छे से आप फुल बॉडी पे, कोहनियों पर, हथेलियों पर, हैंड पर और पैरों पर अच्छे से लगाइए, अच्छे से लगाइए तो आपकी जो कोहनी हथेलियाँ होती हैं ना, हैंड होते हैं ना, वो बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। ये टिप ज़रूर ट्राई करना। कोई भी बॉडी लोशन लीजिए और उसमें थोड़ा सा ग्लिसरीन मिक्स करिएगा। ओके, तो इससे आप सर्दियों में बचे रहेंगे, फटे हाथ हाथ नहीं फटेंगे, आपकी एड़ियाँ नहीं फटेंगी, तो बिल्कुल आपकी एड़ियाँ हाथ सुरक्षित रहेंगी। और ओके, तो अगर आपको हमारे ये tips अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट ज़रूर करके मुझे बताना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और बॉडी लोशन लगाने के बाद हमें इस तरह से जुराब पहन लेना है, सॉक्स पहन लेना है, क्योंकि जो हमने बॉडी लोशन लगाया है ना वो कपड़ों में पुछ जाएगा। इससे बचने के लिए जुराब ज़रूर पहनिए। और हमारी क्या होती है ना, टाइल्स हमेशा सर्दियों में ज़्यादातर ठंडी रहती हैं, तो उससे बचने के लिए हमें इस तरह की स्लीपर्स पहन लेना है। और अब बारी आती है फेस क्रीम की। फेस क्रीम में भी थोड़ी सी क्रीम लेना है हमें और उसमें एक बूंद ही ग्लिसरीन डालना है। हमारी ये ज़्यादा हो गई थी तो मैंने बैक में लगा दी है, बस एक बूंद लगाई है ग्लिसरीन और अच्छे से मिक्स करके फेस पर, होठ पर अच्छे से लगा लीजिए। इससे हमारा फेस कभी भी फटेगा नहीं, होठ भी कभी भी फटेंगे नहीं। ओके, तो ये भी ट्रिप ज़रूर ट्राई करना। और अगर आप चाहें अच्छे से अच्छा फेस बना रहे तो ये ग्लिसरीन ज़रूर लगाइए अपने हाथों में, फेस पर फुल बॉडी ज़रूर अप्लाई करिएगा। ओके, और इससे हमारे होंठ बिल्कुल भी नहीं फटेंगे और हमारे होंठ में आ, कोई भी केमिकल्स का भी कोई भी रिएक्शन नहीं होगा। तो ये टिप ज़रूर ट्राई करना। नेक्स्ट टिप है हमारा ये लिप बाम। लिप बाम आप लगाते हैं, लिपस्टिक लगाते हैं तो इनमें ना केमिकल्स रहता है, तो इसकी जगह आप अपना शुद्ध देसी घी लीजिए अपने घर का निकला हुआ और लिप्स पर लगाइए। केमिकल से भी फ्री रहेंगे हमारे लिप्स और अच्छे से हमारे होंठ भी चमकते रहेंगे और लाल बने रहेंगे। ओके, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you guys.